समाजवादी पार्टी ने फैसला लिया है कि पुरानी व्यवस्था, पुरानी पेंशन व्यवस्था की बहाली होगी जब समाजवादी सरकार UTTAR PRADESH में बनेगी।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि समाजवादी सरकार बनते ही पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू की जाएगी। अखिलेश यादव के इस ऐलान से शिक्षकों और कर्मचारियों में एक बार फिर खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। इसे किस तरह से देखते हैं आप?
माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने बहुत बड़ा और ऐतिहासिक फैसला लिया है और उन्होंने पुरानी पेंशन बहाली की घोषणा करके पढ़े लिखे जितने भी शिक्षक और कर्मचारी थे, जो अपने बुढ़ापे की लाठी मानते थे, जिसके लिए वो संघर्ष कर रहे थे, दो हज़ार पाँच से इसको बंद कर दिया गया था, उसको लेकर के जो बहुत दिनों से प्रयासरत थे, संघर्षरत थे, धरना प्रदर्शन आंदोलन करते थे, कोई मुख्यमंत्री इसको बहाल करने की हिम्मत नहीं रखता था। हम धन्यवाद देना चाहते हैं माननीय पूर्व मुख्यमंत्री राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी को, जिन्होंने इतना बड़ा फैसला लेकर के पूरे UTTAR PRADESH ही नहीं, इसका संदेश पूरे देश में गया है कि इतना बड़ा फैसला जो है माननीय अखिलेश यादव जी ने जो है पुरानी पेंशन की बहाल बहाली का जो घोषणा किया है, यह इतना बड़ा फैसला है जिससे समाज के पढ़े लिखे लोग पूरी तरह से प्रभावित हैं और आगामी चुनाव में यही शिक्षक और शिक्षणेतर कर्मचारी और और दूसरे संवर्ग के कर्मचारी जो है माननीय अखिलेश यादव जी को UTTAR PRADESH की कुर्सी पर बैठाने का काम करेंगे। जो तनिक भी इधर उधर का मामला था, इफबट था, कहीं से जो है कोई दिखता था जो है, वो सारा मामला आज की इस घोषणा से पूरी तरह से साफ हो गया कि UTTAR PRADESH के अंदर समाजवादी पार्टी की अस्पष्ट बहुमत की सरकार बनेगी, उसे कोई रोक नहीं पाएगा।
सर, एक सवाल यहाँ यह भी बनता है कि प्रदेश के अंदर माध्यमिक शिक्षा के अस्सी प्रतिशत भागीदारी देने वाले माध्यमिक वित्त विहीन विद्यालय के शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मचारियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
माध्यमिक शिक्षा में अस्सी परसेंट जो भागीदारी देने वाला UTTAR PRADESH के अंदर जो वित्तविहीन विद्यालय का शिक्षक जो प्रबंध तंत्र के बदौलत फीस से दो हजार, तीन हजार, ढाई हजार, चार हजार रुपया वेतन पाता था, वो अभी उसको महीने भर में नहीं मिल पाता था। दो महीने चार महीने पर उसको जो है मानदेय मिलता था और कोरोना काल में तो दो वर्ष से वह भी नहीं मिल रहा था। वह बिल्कुल रोजी पाकर के रोटी के लिए मोहताज था। वह इतना व्यथित अपनी जिंदगी व्यतीत कर रहा था, जिसकी लड़ाई मैंने दो हज़ार चार से प्रारंभ किया और इसके संगठन को बना करके वित्तविहीन शिक्षकों को दो हज़ार चार से मैंने प्रारंभ किया था। और पिछली जब सरकार थी, माननीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे UTTAR PRADESH के, तो दो सौ करोड़ रुपया उन्होंने वित्तविहीन शिक्षकों को मानदेय दिया था। जब ही उनकी सरकार दो हज़ार सत्रह में चली गई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई और उस शासनादेश को रद्द कर दिया। फिर से हमारा शिक्षक आंदोलित रहा और इस समय तो पूरे प्रदेश का वित्तविहीन विद्यालय का शिक्षक जाति, बिरादरी, धर्म, मजहब, पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ करके जो है एक तरफा जो है समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने में आज के बाद वो लग जाएगा। इसी का वो इंतजार कर रहा था कि कब जो है समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इसकी घोषणा करते हैं। आज उन्होंने घोषणा कर दिया। आज पूरे प्रदेश में खुशी की जो है वित्तविहीन शिक्षकों के अंदर लहर दौड़ गई है। कल से वह विद्यालय विद्यालयवार, गांव गांववार, बूथ बूथवार जो है वित्तविहीन विद्यालय के शिक्षक समाजवादी पार्टी के पक्ष में खड़ा हो जाएंगे। इसमें पार्टियों का और जातियों का सारा बंधन खत्म हो जाएगा, क्योंकि रोटी का कोई जवाब नहीं होता है। रोटी के लिए लोग परेशान थे, अपने सम्मान और स्वाभिमान के लिए प्रदेश का शिक्षक परेशान था। माध्यमिक शिक्षा में अस्सी परसेंट भागीदारी देता देता था। समाज को शिक्षा, समाज को दिशा और राष्ट्र के निर्माण में जो लगा हुआ था, वो जो है अपने परिवार की परवरिश करने में उसको जो है कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। अपने बेटे बेटियों को उच्च शिक्षा देना और बेटी बेटियों की शादी विवाह करना, माता पिता की दवा इलाज कराना और अपने लिए जो है एक मंडई रखने की स्थिति में अपने वेतन से नहीं था। आज पूरी प्रदेश का शिक्षक को लगता है कि वह गुलामी से जो है मुक्ति पाया है, ऐसा महसूस कर रहा है। इसलिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय को, जो उन्होंने वित्तविहीन शिक्षकों को मानदेय का फैसला आज घोषणा करके इतना बड़ा काम किया है माध्यमिक शिक्षा में कि <clears throat> पूरा प्रदेश और देश दोनों जो है उनको आज एक ऐतिहासिक पुरुष के रूप में जो है कि निगाह से देख रहा है। और ये उन्होंने साबित कर दिया है कि माननीय नेताजी के बाद अगर माध्यमिक शिक्षा और शिक्षा में कोई आमूलभूत परिवर्तन कर सकता है या कोई बड़ा फैसला ले सकता है तो उन्हीं का नाम है माननीय अखिलेश यादव, और वही है पार्टी जिसका नाम है समाजवादी पार्टी।